तो आज के वीडियो में हम ये जानेंगे कि आपकी हाइट क्यों नहीं बढ़ रही है। मैं आपको पांच ऐसे प्रमुख कारण बताऊंगी जिसकी वजह से आपकी हाइट नहीं बढ़ रही है, तो इस वीडियो को आखिर तक देखना मत भूलिए। Welcome to ThinkPill, मैं हूं डॉक्टर रूपल और ThinkPill चैनल पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे प्रमुख कारण जिसकी वजह से आपकी हाइट नहीं बढ़ रही है वो है ग्रोथ प्लेट्स का बंद होना। तो अब ये ग्रोथ प्लेट्स क्या है? तो, तो फ्रेंड्स, आपके बॉडी में जो लॉन्ग बोन्स होते हैं, लॉन्ग बोन्स यानी कि आपके हाथों की जो हड्डियां होती है, आपकी बॉडी में जो लंबी लंबी हड्डियां होती है उनको लॉन्ग बोन्स कहा जाता है, खास करके आपके हाथों की हड्डियां या आपके पैरों की हड्डियां। तो ये जो लॉन्ग बोन्स होते हैं उनके एंड्स में एक स्पेशलाइज्ड कार्टिलेज होता है जिसको एपिफाइसियल प्लेट्स या फिर ग्रोथ प्लेट्स कहा जाता है। तो आपकी जो हाइट होती है वो इसकी वजह से होती है कि आपके जो लॉन्ग बोन्स है वो लेंथ में बढ़ते हैं या लंबाई में बढ़ते हैं। तो ये जब लंबाई में इसलिए बढ़ते हैं क्योंकि आपकी ग्रोथ प्लेट्स अभी भी एक्टिव है या आपकी ग्रोथ प्लेट्स ओपन है। तो जब आप प्यूबर्टी के एज के हो जाते हो या फिर आपके बॉडी में हार्मोनल चेंजेस हो जाते हैं तो उसकी वजह से ये जो ग्रोथ प्लेट्स होते हैं या एपिफाइसियल प्लेट्स होते हैं आपके लॉन्ग बोन्स के एंड में, वो हार्डन हो जाते हैं और क्लोज हो जाते हैं। जब आपकी ग्रोथ प्लेट्स क्लोज हो जाते हैं तो आपकी हड्डियां का लेंथ बढ़ना कम हो जाता है और आपकी जो लॉन्ग बोन्स है उनकी लेंथनिंग रुक जाती है। इसकी वजह से आपकी हाइट बढ़ना रुक जाता है। तो ग्रोथ प्लेट्स नॉर्मली कौन सी एज में बंद होते हैं? महिलाओं में जो ग्रोथ प्लेट्स क्लोज होते हैं उनका जो एज है वो अराउंड 16 इयर्स यानी 16 साल के आसपास उनकी ग्रोथ प्लेट्स बंद हो जाती है और पुरुषों में 14 से 19 साल के आसपास ग्रोथ प्लेट्स नॉर्मली बंद हो जाते हैं। अगला रीजन जिसकी वजह से आपकी हाइट नहीं बढ़ रही है वो है हार्मोन्स, हार्मोनल इम्बैलेंस। तो ग्रोथ का और हार्मोन्स का क्या रिलेशन है? तो जो नॉर्मल ग्रोथ होता है वो कई सारे हार्मोन से इफेक्ट होता है। सबसे पहला है ग्रोथ हार्मोन, ये बनता है पिट्यूटरी ग्लैंड में और वो ग्रोथ हार्मोन सबसे इम्पॉर्टेंट हार्मोन होता है आपकी हाइट के लिए। दूसरा जो हार्मोन होता है वो है थायराइड हार्मोन। थायराइड हार्मोन की गड़बड़ी की वजह से भी आपकी हाइट बढ़ना रुक जाती है। और आखिरी जो हार्मोन्स होते हैं वो है सेक्स हार्मोन्स जैसे कि टेस्टोस्टेरोन और ईस्ट्रोजन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका निभाते हैं, खास करके प्यूबर्टी में जो आपका ग्रोथ स्पर्ट आता है या आपकी हाइट रुकना बंद हो जाती है तो उसका प्रमुख कारण होता है कि आपके सेक्स हार्मोन्स में किसी तरह की गड़बड़ी है।
जैसे कि मैंने आपको कहा कि हार्मोन्स आपके ग्रोथ के लिए या आपकी हाइट के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं, तो कई बार ऐसे एबनॉर्मल कंडीशंस हो जाते हैं बॉडी में, खास करके प्यूबर्टी के आसपास, जिसकी वजह से आपके बॉडी में हार्मोनल इम्बैलेंस होता है। उसमें सबसे कॉमनली देखा गया है कि थायराइड हार्मोन, स्पेशली लेडीज़ में देखा गया है कि थायराइड हार्मोन्स में इम्बैलेंस होता है, जिसकी वजह से उनकी हाइट कम हो जाती है। बच्चों में जिनको बार-बार पेट की तकलीफ होती है या चेस्ट इन्फेक्शन होता है, उनमें भी हार्मोन्स इफ़ेक्ट होते हैं और हार्मोन्स इफ़ेक्ट होने की वजह से उनकी हाइट इफ़ेक्ट होती है। तो ऐसे बच्चे जिनको बार-बार स्टमक इन्फेक्शन होता है, जिनको बार-बार चेस्ट इन्फेक्शन होता है, हो सकता है कि आगे चल के उनकी हाइट ना बढ़े या उनकी हाइट बढ़ने में बाधा आए। और आखिर में कई ऐसे कैंसर्स और ट्यूमर्स हैं जो हार्मोनल इम्बैलेंस को पैदा करते हैं, हार्मोनल इम्बैलेंस क्रिएट करते हैं। तो इसलिए इन ट्यूमर्स और कैंसर्स का इलाज बचपन में या जब भी वो डिटेक्ट हो जाए उसी वक्त करना बहुत ज़रूरी है। अगला रीज़न जिसकी वजह से आपकी हाइट नहीं बढ़ रही है वो है मैल न्यूट्रिशन। बचपन में या चाइल्डहुड में सबसे इम्पॉर्टेंट न्यूट्रिएंट एक बच्चे की ग्रोथ के लिए होता है वो है प्रोटीन। मिनरल्स जैसे कि calcium, vitamin A, vitamin D, ये भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट होते हैं हाइट के लिए। तो जब बचपन में अगर प्रोटीन की कमी होती है आहार में, अगर विटामिन्स की कमी होती है जैसे कि कैल्शियम, विटामिन ए डेफिशिएंसी होती है या विटामिन डी डेफिशिएंसी होती है, तो आगे चल के वो बच्चे की हाइट नहीं बढ़ती या बच्चे की हाइट में रुकावट आ जाती है और बच्चा जो होता है वो बड़ा होकर बौना बनता है। अगला रीज़न जिसकी वजह से आपकी हाइट नहीं बढ़ रही है वो है लैक ऑफ स्लीप। अगर आपको स्लीप डिप्राइवेशन है, यानी कि अगर आप सात घंटे से भी कम घंटे अगर आपकी नींद हो रही है तो इसका मतलब स्लीप डिप्राइवेशन आपको है। जैसे कई बार जब मैं कहती हूँ कि स्लीप डिप्राइवेशन, तो लोगों को ऐसा लगता है कि मैं एक या दो रात अगर आप कम सोए तो उसको स्लीप डिप्राइवेशन नहीं कहा जाता, लेकिन अगर आप कंसिस्टेंटली आपकी आदत बन जाती है कि आप सिर्फ चार या पाँच घंटा ही सोते हो तो इसको स्लीप डिप्राइवेशन का कंडीशन माना जाता है। स्लीप डिप्राइवेशन की वजह से डायरेक्टली तो आपकी हाइट इंक्रीज नहीं होना रुक नहीं जाती, लेकिन स्लीप डिप्राइवेशन की वजह से आपके बॉडी में ग्रोथ हार्मोन का जो प्रोडक्शन होता है वो रुक जाता है या कम हो जाता है। इसके साथ साथ स्लीप डिप्राइवेशन की वजह से आपके बॉडी में बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं जिसकी वजह से आपकी हाइट बढ़ना रुक जाती है। अगला और आखिरी कारण जिसकी वजह से आपकी हाइट नहीं बढ़ रही है वो है जेनेटिक्स। जैसे कि आप सबको पता ही होगा कि पेरेंट्स अगर बौने हो तो बच्चे भी बौने होते हैं। तो 80% ऑफ द केसेस में ये देखा गया है कि हाइट इनहेरिट होती है या जेनेटिक्स की वजह से होती है। लेकिन अक्सर ऐसे जेनेटिक कंडीशंस या जेनेटिक एबनॉर्मेलिटीज़ होती है या इनहेरिटेड जेनेटिक कंडीशंस होते हैं जिसकी वजह से बच्चा शॉर्ट स्ट्रेचर का होता है और आगे चल के उसकी हाइट बिल्कुल भी नहीं बढ़ती और जो पुरुष या महिला जो होती है वो बौने होते हैं। तो उसमें प्रमुख जो रीज़न होता है वो है जेनेटिक म्यूटेशन। तो जीन म्यूटेशंस में सबसे प्रमुख जो है वो है F G F R three gene, जिसकी वजह से एकॉन्ड्रोप्लेजिया नाम की एक जेनेटिक कंडीशन होती है जिसमें शॉर्ट स्ट्रेचर देखा जाता है। दूसरा एक जीन है एफ बी एन वन जीन, जिसमें एक्रोमाइक्रिक डिस्प्लेजिया, जियोफिजिक डिस्प्लेजिया देखा जाता है। दूसरा एक जीन है जी एच वन जीन, जिसके अंदर आइसोलेटेड ग्रोथ हार्मोन डेफिशिएंसी देखी जाती है। अगला एक कंडीशन, जेनेटिक कंडीशन है, वो है ई वी सी यानी कि एलिस वैन क्रेवेल सिंड्रोम या वेयर्स एक्रोफेशियल डिस्टोसिस। इसके अंदर भी बच्चे की हाइट एकदम स्टंटेड हो जाती है, जो एडल्ट होता है वो शॉर्ट स्ट्रेचर का होता है। दूसरी एक जीन है ए एकैन जीन या ए सी ए एन जीन। इसके अंदर कई सारे वेरिएशंस होते हैं, जीन म्यूटेशंस होते हैं जिसकी वजह से ग्रोथ डिसऑर्डर्स होती है। तो अगर आपकी हाइट बहुत ही ज़्यादा कम है तो आपको ये जेनेटिक म्यूटेशंस को ध्यान में रखना चाहिए और उस तरह से जेनेटिक टेस्टिंग करनी चाहिए। वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको इस वीडियो के बारे में कुछ प्रतिक्रिया या प्रश्न हो तो उसे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। अगर आपको इस वीडियो से महत्वपूर्ण जानकारी मिली हो और आप इस तरह के वीडियोस देखना पसंद करते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं इस तरह के वीडियोस पोस्ट करूँ तब। तो अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए stay fit, stay healthy and don't forget to stay awesome. Bye.